तो अगर तुम्हारा कंपार्ट लगा था और तुमने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है ना, तो सबसे पहली बात यही कहूंगा कि एक चीज़ रियलाइज़ कर लो, खुद ब खुद ऑनेस्टली ये चीज़ रियलाइज़ कर लो दैट तुम हमेशा ऐसे ही करोगे ज़िंदगी में, ठीक है। तुम्हें एक चांस मिला, तुमने उसमें फेल करा, तुम्हें दूसरा चांस मिला, you are doing it again. अगर तुम अपने कंपार्ट को लेके थोड़े से भी सीरियस नहीं हो, अगर तुम अपने कंपार्ट को लेके बस पास होने की पर्सपेक्टिव से जी रहे हो ना, ये वीडियो तुम्हारे लिए नहीं है, छोड़ दो अभी, ठीक है। आज हम लोग बात करने वाले हैं भाई कंपार्ट एग्जाम के बारे में। सबसे पहली बात है कि कंपार्ट एग्जाम हमारे बहुत कम समय बचा है, ठीक है, लेकिन आज हम लोग बात करेंगे जेन्युइनली ट्वेंटी डेज के प्लान के बारे में कि हम लोग कंपार्ट के लिए ट्वेंटी डेज में कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। सबसे पहले एक चीज हमेशा याद रखना, आवर गोल, हमारा गोल क्या है? क्या हमारा गोल पास होना है या हमारा गोल स्कोर करना है, ठीक है। अगर तुम्हारा गोल पास होना है तो इस वीडियो को छोड़ दो, क्योंकि आज हम लोग बात करने वाले हैं सिर्फ स्कोर करने के बारे में। देखो, सबसे पहली बात है कि हमारे कंपार्ट किस सब्जेक्ट में लगा है ना, उस पर बहुत ज्यादा डिपेंड करता है, क्योंकि तुम्हें जानना होगा कि उस सब्जेक्ट में क्या रिक्वायर्ड होता है। जैसे अगर तुम्हारा कंपार्ट फिजिक्स में लगा है तो तुम्हें पता होना चाहिए कि इसमें तुमको अभी से ही डेरिवेशंस पढ़ने होंगे, अभी से ही तुमको इसके न्यूमेरिकल्स रेडी करने होंगे और अभी से ही इसकी थ्योरी की अच्छी ब्रीफिंग होनी चाहिए। केमिस्ट्री में कंपार्ट लगा तो तुम्हें पता होने चाहिए कि तुमको एनसीईआरटी को चिपक के रह लोगे बीस दिन, निकल जाएगा। अगर तुम्हारा मैथ्स में कंपार्ट लगा है तो तुमको पता होना चाहिए कि तुमको कैलकुलस को छुड़ा के तुमको सारे के सारे चैप्टर्स को पहले प्रायोरिटी में करना है, फिर तुम कैलकुलस पे जाओगे। अगर तुम्हारे बायोलॉजी में कंपार्ट लगा है तो तुम्हें पता होना चाहिए कि जो तुम्हारे लिए ईजीएस्ट ब्रांच है उसको तुम पहले कैप्चर करोगे, उसके बाद दूसरे ब्रांचेस पे जाओगे, राइट। बट भैया तुमने क्या सोच रखा है कि कंपार्ट तो भैया है ऐसे कि गए और हो गया। नहीं यार, कंपार्ट की लेवल की बात कर ले तो कंपार्ट की लेवल की बात हम लोग कल करेंगे एक वीडियो में, जिसमें कि मैं आपको बताऊंगा कि इस साल के आपके कंपार्ट के पेपर्स कैसे होने वाले हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर मैं कंपार्ट के लेवल की बात कर लूं, सिंपली अगर मैं तुमको बता दूं कि कंपार्ट में क्या आएगा, तो तुम्हारा भैया जैसा बोर्ड्स का पेपर बना था बिल्कुल सेम टू सेम कंपार्ट का पेपर बनेगा। बस एक चीज हो जाती है कि कंपार्ट में थोड़ा सा पुश करते हैं एग्जामिनर ताकि तुमको पास कर सके। तुमको अगर लगता है कि तुमसे पढ़ाई लिखाई नहीं होगी, तुम नहीं कर सकते हो, तुम करियर स्विच करना चाहते हो, तो सिंपल चीज समझ जाओ, जितना भी तुम्हारा पेज का पेपर रहेगा, बत्तीस पेज का मान लो पेपर है तो उसमें अट्ठाईस पेज भर दोगे, पास हो जाओगे, लेकिन अट्ठाईस पेज में जेन्युइन चीज डालनी पड़ेगी। अब वही जेन्युइन चीज पढ़ने के लिए आपको सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप जो भी वन शॉट से किसी भी चैप्टर की तैयारी कर रहे हो, उस वन शॉट को कम से कम तीन घंटे से ज्यादा का होना चाहिए। ट्वेल्थ के किसी भी एक नॉर्मल से नॉर्मल चैप्टर को तीन घंटे से कम में कंप्लीट करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है। इसलिए आपके सारे के सारे जो भी आप वीडियोस देखो वो तीन घंटे या उससे ज्यादा के होने ही चाहिए। रुको रुको रुको, वीडियो में और आगे जाने से पहले बता देता हूं कि अभी अनअकैडमी के CLAT subscription पे आपको मिल रहा है प्राइस ड्रॉप।
यानी कि आप अनअकैडमी के CLAT subscription पर भी बारह हजार से भी ज्यादा रुपए बचा सकते हो, बिकॉज अभी four month, twelve month, sixteen month, eighteen month और इन सारे जितने भी हमारे ऑफर्स हैं इस पे काफी सारे डिस्काउंट्स चल रहे हैं, जिसका तुम एक्सेस कर सकते हो using the code P D N ten. Video में आगे जाने से पहले मैं आप सभी को यह भी बता दूं कि आप लोगों का अभी CLAT Assure- Unacademy आपके लिए लेके आई है, जिसमें कि अगर आप कोई भी Iconic subscription या फिर वन ईयर से ज्यादा का अगर आप Plus subscription लेते हो और अगर आपका CLAT 2024 में नहीं होता है तो we are going to give you free subscription for your CLAT 2025, यानी कि आपको बिल्कुल फ्री एक्सटेंशन मिल जाएगा in your CLAT next exam, ठीक है। और तो और मैं बता देता हूं आपको ये चीज कि आप सभी लोगों के लिए all India CLAT free scholarship mock test हो रहा है, जिसके थ्रू आप लोग यार बहुत सारे स्कॉलरशिप जीत सकते हो वर्थ रुपीज 1.25 करोड़। और तो और आप चेक भी कर सकते हो कि आप स्टैंड कहां पे करते हो, क्योंकि ये ऑल इंडिया मॉक टेस्ट है तो यहां पर सारे बच्चे बैठेंगे। इसके अलावा आप लोगों के लिए CLAT प्रिंटेड मॉक टेस्ट जो है वो अवेलेबल करा दिए गए हैं, जो कि आपको Iconic और Plus subscription जो 12 मंथ से ज्यादा रहेंगे उस पर मिल जाएंगे, जो कि प्रिंटेड मॉक्स है और आपके घर पर डिलीवर हो जाएंगे, which is 10 sectional mocks and 10 full length mock, ठीक है। साथ ही मैं बता दूं कि जितने भी बच्चे हैं जो कि टेस्ट सीरीज देते हैं अनअकैडमी के, आप लोगों के लिए हम लोग काफी सारे फ्री टेस्ट सीरीज लेके आते हैं, जिसमें कि मैं आपको बता दूं कि इस बार यार फ्री की संख्या थोड़ी सी कम है, क्योंकि हर बार हम लोगों ने सिर्फ और सिर्फ फ्री टेस्ट सीरीज आप लोगों को दिए हैं। इस बार अगर आप Plus यूजर है तो आपके लिए काफी सारे काफी सारे टेस्ट सीरीज लॉन्च हो चुके हैं और फ्री यूजर के लिए भी दो टेस्ट सीरीज है, जिसका आप देख सकते हो स्क्रीन पे, ये कैलेंडर है कि कब कौन सा टेस्ट सीरीज आपका होगा। और तो और आप लोगों के लिए बहुत सारे बैचेस लॉन्च किए गए हैं फॉर योर CLAT 2024, जिसमें कि आपके लिए level up for CLAT batch हुआ है, जिसमें आप CLAT, एलेट, स्लैट, एलसैट, एमएचसीईटी कुछ भी दे रहे हो 2024 तो आप उस बैच से कर सकते हो with the top educators. Also मैं आपको बता दूं कि आपके लिए एस लीगल बैच जो कि है बिगिनर बैच फॉर CLAT 2025 और साथ ही में मिशन बैच 2025 जो कि है integrated batch for CLAT and board, जिसमें आपको दोनों चीजें क्लैट्स और बोर्ड दोनों पढ़ाया जाएगा। तो मैं आपको बता दूं ये सारे टॉप एजुकेटर्स ने मिलकर आपके लिए इतने बेहतरीन बैचेस यूज किए हैं। और अगर आपको मैं बता दूं कि आप इन बैचेस का एक्सेस कैसे कर सकते हो तो आप subscription ले सकते हो using the code P D N ten for the better discount, मतलब इसमें बहुत ज्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलो फटाफट, all links are given in description box, जाओ फटाफट और सारे ऑफर्स को ग्रैब कर लो क्योंकि ये बेस्ट मौका है। अब चलो चलते हैं वीडियो में आगे, ठीक है। इसके बाद मैं तुमको बता दूं कि इसके अलावा तुमको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे ज्यादा फोकस करना होगा जो तुम्हारे बोर्ड्स में आए हैं। इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो तुमको कंपार्ट बेसिस पे भी मिल जाते हैं ऑनलाइन, तो वो कंपार्ट बेसिस के भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने पड़ेंगे, ठीक है। अब देखो 20 दिन का प्लान बिल्कुल सेट है। सबसे पहली बात है कि नंबर ऑफ चैप्टर्स गिन लो कितने हैं और नंबर ऑफ डेज गिन लो कि लेफ्ट कितने हैं। हो सकता है तुम्हारे पास अभी पूरा पूरा 30 दिन हो जब तुम इस वीडियो को देख रहे हो, हो सकते हो मान लो 10 ही दिन हो, है ना। सबसे पहले क्या करो कि जो नंबर ऑफ चैप्टर्स है उसको ऊपर लिख लो। मान लो कि मैं बात कर लूं केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री के नंबर ऑफ चैप्टर्स है 10, उसको मैं नीचे लिख रहा हूं, ठीक है। और नंबर ऑफ डेज जो है हमारे पास लेफ्ट केमिस्ट्री में, लेट सपोज कि अभी केमिस्ट्री का एग्जाम होने में 30 दिन है, तो डैट इक्वली मतलब कि मुझे पता चल जाता है कि एक चैप्टर में 3 डेज मैं दे सकता हूं। जब मैं एक चैप्टर में 3 डेज दे सकता हूं तो इस 3 डेज का प्लानर कुछ ऐसा होगा कि एक दिन में मैं पूरी की पूरी थ्योरी निपटा लूं, दूसरे दिन में मैं पूरी की पूरी जो है रिमेम्बरेंस कर लूँ, याद कर लूँ मुझे को क्या क्या चीज़ याद करनी है। और ठीक है, और इन दोनों दिन मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते रहूंगा टॉपिक वाइज साथ में। और जब तीसरा दिन आएगा तो इस दिन में मैं, मैं क्या करूंगा, मैं इस दिन और भी ज्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन करूंगा पूरा बैठ के। सबसे पहली बात है कि कंपार्ट में कितना भी दिन बचा हुआ है, अभी दिन से रात उसको देना पड़ेगा। तुम लिटरली अगर ऐसा सोच के चल रहे हो कि पांच छह घंटे की पढ़ाई करूंगा भैया कंपार्ट निकाल लूंगा काम हो जाएगा, नहीं होगा। तुम ये चीज भूल रहे हो कि तुमने अपना पूरा का पूरा समय लगा के भी तुम उस सब्जेक्ट में फेल किए हो, लिटरली कंपार्ट लगा है तुम्हारा। तो अब वापस से मेरे को अगर उस सब्जेक्ट में रिवाइव करना है, मेरे को उस सब्जेक्ट में एक्चुअली में फोड़ना है, उसके लिए मेरा जो सबसे मेजर प्रायोरिटी होना चाहिए कि मेरे को टाइम देना पड़ेगा उस सब्जेक्ट को। और जब मेरे को टाइम देना पड़ेगा उस सब्जेक्ट को तो मैं अपना पूरा टाइम ऑनेस्टली दूंगा। मैं जेन्युइनली बता रहा हूं, अगर तुम्हारे पास 20 दिन है ना या फिर उससे ज्यादा है, और अगर तुम अपना दिन का 10 घंटा भी दे रहे हो ना अपने सब्जेक्ट को पूरी तरह से जेन्युइनली, मैं गारंटी देता हूं एक पुअर से पुअर स्टूडेंट भी कंपार्टमेंट में 60 प्लस स्कोर कर जाएगा। ठीक है, सबसे पहली बात है कि ये देख लो कि तुम्हारा अभी टोटल परसेंटेज क्या बन रहा है विदाउट that subject. ठीक है, जिस सब्जेक्ट में मान लो केमिस्ट्री में कंपार्ट लगा है तो फिजिक्स, मैथ्स और जितने भी सब्जेक्ट है उनको जोड़ लो, उनका परसेंटेज मान लो बन रहा है पचपन परसेंट। ठीक है, तुम एक चीज बस सोच के देखो कि अगर तुम सिर्फ केमिस्ट्री में एनी how जैसे तैसे करके 50 भी स्कोर कर लोगे ना 70 में, तो तुम्हारा टोटल मार्क्स हो जाएगा 80 के अराउंड अराउंड। ठीक है, अगर मैं 80 को परसेंटेज वैल्यू में मतलब कि कन्वर्ट करने की कोशिश करूंगा तो that will be around 10 और रख लो 6, 16% के आसपास आराम से बन जाएगा, कहीं नहीं गया। 16% आपका इसमें बढ़ सकता है। 16% समझ में आ रहा है, यानी कि 71% पे लाई करोगे, जो कि एक डिसेंट मार्क्स है। इस चीज को अपने दिमाग में डालने की कोशिश करो कि जितना ज्यादा तुम कंपार्टमेंट में स्कोर करोगे उतना ही ज्यादा तुम्हारे लिए फायदेमंद है ये चीज। ठीक है, तो सबसे पहली बात है कि अपने डे के हिसाब से प्रायोरिटीज प्लान करो और उस हिसाब से टारगेट्स बनाओ। बहुत कम दिन बचे हैं तो प्लीज उन चैप्टर्स पे ज्यादा फोकस करो जिस पे तुमको ज्यादा से ज्यादा तुम मार्क्स निकाल सकते हो। ठीक है, प्रायोरिटी बनाओ अभी फिलहाल मार्क्स को, easy to difficult, difficult to moderate, moderate to hard नहीं कर सकते अभी, ये सब करने का समय नहीं है। प्रायोरिटी बनाओ मार्क्स को जिससे ज्यादा मार्क्स आ रहा है, लेकिन ये नहीं मैथ्स में याद रखना कि सीधा कैलकुलस पे जंप मत कर जाना क्योंकि वो 35 मार्क्स का है, क्योंकि बच्चे मैथ्स में कैलकुलस के अलावा जितने भी चैप्टर्स हैं उनमें थोड़ा सा भी जान नहीं है, थोड़ा सा भी जान नहीं है, मतलब एक सिक्स क्लास के बच्चे को अच्छे से पढ़ा दूं ना वो वो सब सॉल्व कर सकता है। वो matrices, determinant, relation function, inverse को सब चैप्टर बना लेगा अगर मैं उससे सिखा दूं तो। तो सिंपल सी बात है, ये समझ जाओ कि उस उधर का 45 मार्क्स पहले मैं सिक्योर करूंगा अगर मेरे मैथ्स में कंपार्टमेंट लगा है। समझ में आया? जिस सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट लगा है उस हिसाब से प्रायोरिटी बनाओ और उस हिसाब से उसको प्रायोरिटाइज करके उसके बारे में तैयारी करो। ठीक है, all the best for your compart exam. कोई भी मदद चाहिए हो बता देना, और कंपार्ट पे एक और वीडियो कल आएगी जिसमें कि मैं बताऊंगा कि कंपार्ट का लेवल इस साल कैसा होगा, जरूर देख लेना। बाय, टेक एंड पीस, जय हिंद, वंदे मातरम।